जय श्री राम दोस्तों, आज की एक और लर्निंग वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम लोग sl Hunting को समझेंगे कि sl Hunting kya hota hai, कैसे होता है, कहाँ कहाँ पर sl Hunting होता है, सब कुछ हम लोग पूरे डिटेल में समझेंगे स्टेप बाय स्टेप कि sl Hunting में हमको क्या क्या देखना होता है, कब एंट्री बनाना है, कब एग्जिट करना है, सब कुछ, ठीक है। अच्छा, stock market zero sum game है, आपको भी पता है कि कोई लॉस करेगा तब आप Profit करेंगे, जब आप लॉस करेंगे तब कोई Profit करेगा। लेकिन बहुत सारे लोगों के साथ क्या होता है कि उनका एसएल हिट करने के बाद उनके फेवर में मार्केट जाता है या उनको ट्रैप करने के बाद उनके फेवर में जाता है। तो ट्रैप से कैसे बचना है आज की इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि बड़े प्लेयर कैसे हमको ट्रैप करते हैं। अच्छा, मार्केट में दो टाइप के ट्रेडर्स होते हैं, ठीक है। एक होते हैं बिग प्लेयर और दूसरे होते हैं रिटेलर्स। बिग प्लेयर्स में कौन-कौन आते हैं? Institute, F I I, D I I. Retailers कौन होते हैं? जिनके पास 5 करोड़, 10 करोड़, 50 करोड़, 50 लाख, 10 लाख, 1 लाख होता है, यानी जिनके पास स्मॉल कैपिटल है। लेकिन बिग प्लेयर के पास 5000 करोड़, 10,000 करोड़, 1000 करोड़ का फंड होता है। वो हम लोग को क्या कर सकते हैं? ट्रैप कर सकते हैं, फंसा सकते हैं, वही हम लोग समझेंगे। अच्छा, आपको पता होगा कि बिग प्लेयर 70 से 80% बार क्या करते हैं? Profit करते हैं, 70-80% बार। तो लॉस कौन करता है? लॉस 70-80% बार रिटेलर्स लॉस करता है। वही रिटेलर्स जो प्राइस एक्शन को समझ रहा है, सपोर्ट रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट पर एंट्री बना रहा है, उनको ट्रैप किया जाता है। तो उन्हीं ट्रैप को हम लोग समझेंगे कि बिग प्लेयर कैसे हमको ट्रैप करते हैं। देखिए, जो आप सोच रहे हैं उसका उल्टा सोचना ही trap trading होता है। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, मान लीजिए कि प्राइस ऐसे ऐसे मूव कर रहा है, नीचे के साइड आ रहा है और यहाँ पर एक सपोर्ट है, ठीक है, और ये सपोर्ट ऐसे प्राइस ब्रेक कर दिया। ये ब्रेकआउट आपको भी दिख रहा है, बड़े प्लेयर को भी दिख रहा है, हमको भी दिख रहा है, सभी लोगों को ये ब्रेकआउट दिख रहा है, ठीक है। जो सब लोग को दिख रहा है उस साइड मार्केट मूव नहीं करेगा, बड़े प्लेयर उस साइड मूव नहीं करने देंगे। आपको कुछ अलग सोचना पड़ेगा। अब ये जो ब्रेकआउट हुआ है, यहाँ पर बहुत सारे लोग क्या करेंगे, अपना पोजीशन बनाएंगे, ठीक है, ब्रेकआउट पर, और यहाँ रिटेलर्स को भी एंट्री कराएंगे, ठीक है। एंट्री कराने के बाद क्या करेगा मार्केट, जब यहाँ रिटेलर्स और जितने भी लोग हैं यहाँ पर जब ब्रेकआउट पर एंट्री बनाएंगे, उनका स्टॉप लॉस किधर होगा, इस साइड होगा, यहाँ उनका स्टॉप लॉस होगा। तो ये क्या करेगा, यहीं से मार्केट ऐसे यहाँ से घूमेगा और इन सारे लोगों को जो भी यहाँ पर एंट्री किए हैं, जो भी लोग, उनका स्टॉप लॉस जो इधर है, उन सारे लोगों का स्टॉप लॉस धर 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 करके मार्केट यहाँ से खा जाएगा। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर कोई एक पैटर्न बन रहा है, ठीक है, ऐसे पैटर्न बन रहा है और यहाँ ऐसे ब्रेकआउट किया, यहाँ पर क्या करेंगे, बहुत सारे रिटेलर्स एंट्री बनाएंगे अपना इस ब्रेकआउट पर एंट्री बनाएंगे, उनका स्टॉप लॉस किधर होगा, इस साइड होगा स्टॉप लॉस। मार्केट यहीं से सीधे घूमेगा और सारे लोगों का स्टॉप लॉस खा जाएगा। इसको इरेज कर लेते हैं एक बार।
या बहुत सारे लोग साइकोलॉजिकल नंबर पर भी ट्रेड करते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि ये एक साइकोलॉजिकल नंबर है छियालीस हज़ार। साइकोलॉजिकल नंबर क्या है वो मैं बताऊंगा आगे, ठीक है। साइकोलॉजिकल नंबर जैसे ये है और प्राइस इसको ऐसे ब्रेक किया, ये साइकोलॉजिकल जो नंबर है ये बहुत सारे लोगों को पता है कि एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट या रेजिस्टेंस की तरह काम करता है। तो ऐसे ब्रेक किया प्राइस, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे लोग क्या करेंगे, इस साइकोलॉजिकल नंबर के ब्रेकआउट पर एंट्री करेंगे और यहीं से मार्केट ऐसे घूम जाएगा। या मान लीजिए कि एक नीचे ऐसे साइकोलॉजिकल नंबर है या प्राइस ऐसे आया, ठीक है, यहाँ ब्रेकआउट हुआ, यहाँ पर बहुत सारे लोग एंट्री बनाए और यहीं से ये साइकोलॉजिकल नंबर को ब्रेकआउट करने के बाद एंट्री सब लोग को बनाएगा यहाँ पर, ठीक है। जितने भी रिटेलर्स हैं उनको एंट्री बनाएगा। एंट्री बनवाने के बाद क्या करेगा, यहाँ से उनका स्टॉप लॉस इधर हो जाएगा और ये स्टॉप लॉस सीधे हंट कर देगा। अगर आप देखें, ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एक साइकोलॉजिकल नंबर है, ठीक है, यहाँ पर बाईस हज़ार का एक साइकोलॉजिकल नंबर है और इस साइकोलॉजिकल नंबर को क्या किया प्राइस यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ ब्रेक किया है, ठीक है, सॉरी, यहाँ पर प्राइस ब्रेक किया है, ठीक है। ब्रेक करने के बाद यहाँ क्या किया है, बायर्स को एंट्री बनवाया है, बायर्स को एंट्री बनवाया और प्राइस सीधे घूम गया नीचे के साइड। और भी अगर देखें आप तो देखिए यहाँ पर भी अगर आप देखें तो यहाँ क्या हुआ है, यहाँ भी साइकोलॉजिकल नंबर ब्रेक किया है, ठीक है, यहाँ यहाँ ब्रेकआउट हुआ, ठीक है, यहाँ पुट बायर्स को एंट्री करवाया और यहाँ से प्राइस घूम गया, उनका एसएल हंट कर दिया। साइकोलॉजिकल जो नंबर होता है वो हमेशा 500 के मल्टीपल पर होता है, ठीक है। जैसे अगर बैंक निफ्टी की हम बात करें, ठीक है, यहाँ लिख लेते हैं साइकोलॉजिकल नंबर पाँच, बैंक निफ्टी की अगर बात करें, ठीक है, तो छियालीस हज़ार, ठीक है, छियालीस हज़ार, फिर क्या होगा 500, इधर पैंतालीस हज़ार पाँच सौ, ठीक है, पैंतालीस हज़ार, सैंतालीस हज़ार, ठीक है, ऐसे हमेशा 500 के मल्टीपल पर होता है। निफ्टी का भी क्या होता है, 500 के मल्टीपल पर होता है। जैसे क्या होगा बाईस हज़ार, ठीक है, बाईस हज़ार पाँच सौ होगा, बाईस के बाद तेईस हज़ार, ठीक है, तेईस हज़ार पाँच सौ, ऐसे 500 के मल्टीपल पर बैंक निफ्टी, निफ्टी, फिर निफ्टी तीनों का जो है वो 500 के मल्टीपल पर साइकोलॉजिकल नंबर होता है, ठीक है। तो साइकोलॉजिकल नंबर आपको पता चल गया कि साइकोलॉजिकल नंबर क्या होता है। हमेशा साइकोलॉजिकल नंबर 500 के मल्टीपल पर होता है और बहुत सारे लोगों को पता है कि जो साइकोलॉजिकल नंबर है वो बहुत ही अच्छा जो है एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह काम करता है और साइकोलॉजिकल नंबर पर भी बहुत ज़्यादा SL Hunting होता है, ठीक है। तो SL Hunting कहाँ कहाँ पर होता है, देखिए इसको इरेज करते हैं। सबसे पहले SL Hunting जो है साइकोलॉजिकल नंबर पर, ठीक है, इसके बाद जो पैटर्न्स बनते हैं, जैसे ट्रेंड लाइन बनता है, चार्ट पैटर्न बनता है, ठीक है, चार्ट पैटर्न जो बनता है उस पर SL Hunting होता है, ट्रेंड लाइन पर SL Hunting होता है, और जो है सेम डे हाई, ठीक है, same day high, same day low, previous day high, previous day low, तो ये जो है यहाँ SL Hunting होता है। इसके बाद ब्रेकआउट, जो ब्रेकआउट होता है, ब्रेकडाउन, तो इन सारे जगह पर SL Hunting सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। तो एक एक चीज़ हम लोग आने वाली वीडियो में हम लोग समझेंगे। साइकोलॉजिकल नंबर पर कैसे SL Hunting होता है, चार्ट पैटर्न्स जो बनता है, ट्रेंड लाइन बनता है, कोई पैटर्न्स बनता है, support resistance, same day high, same day low, जो भी है, ब्रेकआउट, ब्रेकडाउन, जितने जगह SL Hunting होता है। आने वाली वीडियो में हम लोग एंट्री एग्जिट को भी हम लोग समझेंगे। अभी हम लोग जो है कुछ साइकोलॉजिकल नंबर और पैटर्न्स को देखते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पर आप लोग देखें तो एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ था यहाँ पर, ठीक है, चौदह तारीख का ये ट्रेड है, यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ था, यहाँ अगर देखेंगे तो यहाँ पर, ठीक है, यहाँ ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ, ठीक, और यहीं से प्राइस क्या हुआ, घूम गया। और भी देखते हैं, जैसे अगर यहाँ देखें, ठीक है, यहाँ पर, हाँ, यहाँ पर देखें तो यहाँ पर भी एक क्या है, साइकोलॉजिकल नंबर है, यहाँ पर सैंतालीस हज़ार का एक साइकोलॉजिकल नंबर है, ठीक है, इसका ब्रेकआउट दिया। यहाँ बहुत सारे लोग क्या किए, अपना एंट्री बनाए, प्राइस यहाँ से सीधे घूम गया।